दोस्तों, अगर आप hungary जाना चाहते हैं, शेंगेन कंट्री में काम करना चाहते हैं एज ए फैक्ट्री वर्कर और सोच रहे हैं कि अस्सी हज़ार पर मंथ में कमा लूँ, मुझे रहना, खाना, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल इंश्योरेंस सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाए, मेरी पूरी सैलरी सेव हो जाए, तो ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। हेलो दोस्तों, welcome to travel with Aayush Mehta. So आज की जो वीडियो होने वाली है hungary कंट्री के ऊपर हम बात करने वाले हैं। यूरोपियन यूनियन का मेंबर है और शेंगेन कंट्री है hungary, और hungary की जो कैपिटल है वो बुदापेस्ट है और जो करेंसी चलती है वो हंगेरियन फॉरेन चलती है। हंगेरियन फॉरेन की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी लो है, वन हंगेरियन फॉरेन इंडिया का ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी के आसपास का, यानी कि वहाँ की करेंसी में बात करूँ जो आज सैलरी मिलने वाली है आपको वो लगभग तीन लाख हंगेरियन फॉरेन आपको सैलरी दी जा रही है। ये जो वैकेंसी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ फैक्ट्री हेल्पर्स की या फैक्ट्री वर्कर्स आप बोल सकते हैं, hungary के अंदर है, यूरोपियन कंट्री तो है, साथ में शेंगेन कंट्री है, मैं पहले ही आपको बता दूँ। और करेंसी कई लोग यूरो में यूएसडी में बताते हैं, बट वहाँ की जो ऑफिशियल करेंसी है वो हंगेरियन फॉरेंट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा वीक एंड लो है। सो दैट्स वाई हमेशा यूरो या यूएसडी में सैलरी हमेशा बताई जाती है। ठीक है, तो वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्या-क्या वैकेंसी कैटेगरीज आपके साथ शेयर करूंगा प्रॉपर, और कौन सी एजेंसी ने डाला है और कैसे एप्लीकेशन कर सकते हैं, एवरीथिंग मैं इसमें आपको बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरा व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ मिलती रहती है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी वीडियो hungary के ऊपर। अभी राइट now vacancy आई है hungary के लिए और फैक्ट्री हेल्पर्स चाहिए, jobs in Hungary Europe post आपको यहाँ साइड में दिख रही होगी और मैं आपके साथ शेयर भी कर रहा हूँ, ग्रुप में भी मैंने इन्फॉर्मेशन ये डाल दिया। ठीक है, जूम इंटरव्यू सून यहाँ पे लिखा हुआ है, जूम इंटरव्यू आपका होगा और अर्जेंटली रिक्वायर्ड फैक्ट्री हेल्पर्स। इसमें जो बेसिक सैलरी दी जा रही है सिक्स हंड्रेड नाइन्टी यूएसडी लिखा है एजेंसी ने, और agency Contramentor services private limited है, आपको पहले ही पता है, ट्रस्टेड कंसल्टेंसी है, कोई इसमें इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी ये फेमस है। तो यूएसडी में अगर बात करें तो ठीक है, नहीं तो मैं आपसे सीधा सीधा बात करता हूँ, तीन लाख हंगेरियन फॉरेन आपको सैलरी दी जा रही है, जो कि इंडियन रुपीज़ में साठ हज़ार रुपये होता है। तो दो लाख नब्बे हज़ार, तीन लाख हंगेरियन फॉरेन फॉरेन हम समझ लें, दो लाख नब्बे से तीन लाख वहाँ की करेंसी मिलेगी hungary की, जो कि इंडिया का पचपन साठ हज़ार रुपये होता ही होता है। तो आप सीधा सीधा ये समझो, कई लोग कहते हैं कि नहीं आप यूएसडी में सैलरी बता रहे हो, यूरो में बता रहे हो, वहाँ तो हंगेरियन फॉरेन चलती है। तो हंगेरियन फॉरेन में आप समझ लीजिए कि दो लाख नब्बे हज़ार से तीन लाख रुपए आपको सैलरी मिल रही है, मतलब पचपन से साठ हज़ार रुपये वहाँ की करेंसी के अकॉर्डिंग। ठीक है, बाकी आप चेक कर लेना। वर्क कौन सी सिटी में, एजेंसी से बात कर लेना, बुदापेस्ट भी हो सकता है जो कि hungary की कैपिटल है, बुदापेस्ट सिटी की मैं बात कर रहा हूँ।
ठीक है। और यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है ड्यूटी मील भी आपको कंपनी दे रही है, अकोमोडेशन देगी, मतलब रहना हो गया, स्टे आपका, खाना हो गया ड्यूटी के दौरान, जो भी ड्यूटी आवर्स आपके रहते हैं 9 घंटे 8 घंटे। बेसिक यूरोप में क्या रहता है ना, 8 आवर्स पर डे ही काम करना होता है और 5 डेज पर वीक होता है कुछ कंपनी के अकॉर्डिंग, कुछ कंपनी 6 डेज पर वीक काम करवाती है। तो ये आप एजेंसी से एक बार बात कर लेना। वैसे यहाँ 5 डेज पर वीक यहाँ लिखा हुआ है साफ साफ, duty 8 hours 5 days per week. ये यूरोपियन जो यूनियन है उनका लॉ के अकॉर्डिंग इतना ही रहता है, 8 घंटे 5 दिन हफ्ते में आपको काम करना होता है। बाकी 6 या 7 डे आप काम करोगे तो एज पर ओटी काउंट होता है। तो अगर मैं बात करूँ तो इसमें ओटी के साथ कैंडिडेट आराम से सत्तर हज़ार रुपये कमा लेगा बिना किसी प्रॉब्लम के, मतलब 3.5 लाख के आसपास आप फॉरेन कमा लेंगे hungary का, ठीक है। 3.5-4 लाख फॉरेन कमा सकते हैं, 3.5 लाख तो कमा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इंडिया की अगर बात करूँ तो 70,000 पर मंथ आपको hungary में मिलने वाला है ईजिली, ठीक है। ज़्यादा ही मिलेगा, ये मैं आपको कम बता रहा हूँ। अगर ओटी अगर आप कैलकुलेट आप सच में करो 12 घंटे 6 दिन काम करते हो तो आपकी सैलरी 80,000 के आसपास हो रही है, मतलब 70 से 80 हज़ार रुपये कमाओगे आप एज ए फैक्ट्री वर्कर बोलो या फैक्ट्री हेल्पर बोलो, ठीक है। अकोमोडेशन बता दिया, ड्यूटी मिल मिलेगी, ट्रांसपोर्टेशन, मेडिकल इंश्योरेंस भी प्रोवाइडेड बाय कंपनी, ये भी आपको कंपनी दे रही है। एक अच्छा मौका है जॉब करने के लिए। अगर आप सोच रहे हो आपको एम्प्लॉयमेंट वीज़ा मिल जाए कि मैं वर्क परमिट पे शेंगेन सेटल हो जाऊँ, तो hungary के अभी वीज़े काफ़ी आ रहे हैं। मैंने पहले भी बताया कि टूरिस्ट वीज़े काफ़ी आ रहे हैं। तो ये एम्प्लॉयमेंट वीज़ा रहेगा टाइप डी वीज़ा, जो कि लॉन्ग टर्म होता है, मतलब आप वर्क परमिट पे जाओगे, आपका वर्क परमिट आएगा, वीज़ा स्टैम्प होगा, ठीक है, प्रॉपर आपके सारे चीज़ें पेपर आएंगे, तो टा-, थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आप एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे ही जाएंगे, ठीक है। तो साफ साफ लिखा है। और एज की बात करूं और आपके साथ डिटेल शेयर कर देता हूं, एज 45 बिलो, मतलब 45 मैक्सिमम एक्सेप्टेड है, इसके नीचे आपकी मतलब 21 साल से लेकर 45 के आसपास अगर आपकी एज है या 22 से 45 है तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है, मैक्सिमम 45 ईयर्स। उसके बाद यहाँ पे ड्यूटी मैंने बता दी, 8 घंटे 5 दिन काम करना है, बाकी 6-7 डे जो भी आप काम करते हैं। वैसे वहाँ लोग देखिए अर्निंग करने जाते हैं तो कोई 6 दिन काम करता है, कोई कोई संडे को भी लगाता है कि हम काम करेंगे उस दिन डबल हमको ओटी मिलेगी, काम मतलब उस दिन सैलरी अच्छी बनेगी आपकी। तो डिपेंड करता है, मतलब जो ओटी नहीं कम करेगा वो 55 कमाएगा, जो ओटी करेगा वो 80,000 कमाएगा। 70 से 80 आपके कहीं भी नहीं गए, और रहना खाना सब तो फ्री मिल रहा है ना, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है, आपकी सेविंग ही होनी पूरी 80,000 पर मंथ, ठीक है। और बाकी इसमें लिखा है basic English communication is required, English आपको बेसिक आनी चाहिए बिकॉज आप यूरोप शेंगेन के लिए अप्लाई कर रहे हो, 28 कंट्रीज़ में आता है hungary, ठीक है। और यहाँ की जो करेंसी तो बता दी है, अब लैंग्वेज की थोड़ा बात करूँ कि आप पूछ रहे हो लैंग्वेज कौन सी चलती है, आपके डाउट क्लियर कर दूँ। इंग्लिश भी चलती है बट ऑफिशियल लैंग्वेज हंगेरियन है। हर कंट्री की अपनी होती है, जर्मनी की जर्मन है और ग्रीस की ग्रीक है, तो इसी तरह आपका हर कंट्रीज़ की होती है। बट इंग्लिश स्पीकर्स भी आपको काफ़ी मिलेंगे यहाँ पे, फॉरनर्स भी हैं, अपने इंडियन भाई भी काम कर रहे हैं, हर मुल्क के लोग काम करते हैं hungary के अंदर। शेंगेन में है, आप 28 कंट्रीज़ ट्रेवल भी कर सकते हो, आपको टीआरसी मिल जाती है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं आपके फ्यूचर के लिए भी, आप पीआर वगैरह के लिए भी आगे पासपोर्ट सिटीजनशिप के लिए भी सोच सकते हो hungary में, क्योंकि हंगेरियन आपको कुछ ही टाइम में आ जाती है, मतलब आप ए टू बी वन लेवल तक तो बोलना सीख ही जाओगे आराम से, और बाकी आपकी इंग्लिश भी इंप्रूव हो जाती है, तो बेनिफिट्स आपको काफ़ी हैं, ठीक है।
बाकी यहाँ लिखा हुआ है एक्सपीरियंस इज़ रिलीवेंट फील्ड, थोड़ा एक्सपीरियंस आपके पास ऐसे फैक्ट्री वर्कर होना चाहिए। जैसे कि बहुत सारे लोगों की प्रोफाइल या सीवी जो उनकी करिकुलम विटाई है, मैं प्रोफेशनल सीवी की बात कर रहा हूँ, उनकी फैक्ट्री वर्कर या फिर फैक्ट्री हेल्पर से हेल्पर से रिलेटेड है, लाइक गल्फ की इंडिया में एक्सपीरियंस है जिनको जहाँ का भी, तो उनके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और जो भी आपकी आपने सेविंग कर रखी है, सर्विस चार्ज आप एजेंसी से बात कर लीजिएगा, जो भी रहता है और वो आपको एजेंसी बता देगी। तो आप इस प्रो लाइक ये कंट्री के लिए, ये वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं, एप्लीकेशन कर सकते हैं। ठीक, candidate should have two wheeler licence, ये लास्ट रिक्वायरमेंट है, मतलब एलिजिबिलिटी के लिए आपके पास इंडियन लाइसेंस होना चाहिए, टू व्हीलर इंडिया का टू व्हीलर लाइसेंस यहाँ पे रिक्वायर्ड है, आपके पास होना चाहिए, तब आप जाके एलिजिबल हो। मतलब थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस हो एक दो साल का, इंग्लिश आपकी बेसिक हो, 45 के अंदर आपकी एज हो और टू व्हीलर इंडियन लाइसेंस आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे इंटरनेशनल नहीं है, इंडियन लाइसेंस नॉर्मल आपके पास टू व्हीलर अगर है तो you are eligible for this vacancy. ठीक है, और बाकी पोस्ट आपको दिख ही रही है, मैंने आपको सब बता दिया, अच्छे से इन्फॉर्मेशन ग्रुप में भी शेयर कर दिया, तो एक बार चेकआउट कर लीजिए। कॉन्ट्रामेंटस एजेंसी से आप बात कर सकते हैं, ओनर सीईओ ललित भदौरिया सर हैं, ट्रस्टेड कंसल्टेंसी है। सर्विस चार्ज थोड़ा एक्सपेंसिव हो सकता है, मैं समझ सकता हूँ, बट उसमें आपकी एवरीथिंग इंक्लूड होती है, लाइक टिकट, मेडिकल, आपका V F S, M B C fees, सारा चीज़ें, वीज़ा फीस, एवरीथिंग उसमें इंक्लूड होती है। तो एजेंसी से एक बार कांटेक्ट कर लें, और मैं आपके साथ अभी ईमेल आईडी शेयर करने जा रहा हूँ, तो प्लीज़ नोट कर लीजिएगा। ईमेल आईडी है H R at the rate Contramentors dot com. इस पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह, रिज्यूम जो भी है इसमें शेयर करने हैं। सेकंड, उसके बाद बात करते हैं, कुछ यहाँ पे चार कॉन्टैक्ट नंबर दिए हैं। पहला है eight two seven nine double four two zero five eight, second है nine eight three seven one zero triple four nine, इसके बाद थर्ड है trip double eight two six one four nine seven three zero, and last contact number है nine six four three zero four three seven one six. Contramentors अच्छी कंसल्टेंसी है, देहरादून ऑफिशियल इनका ऑफिस है, मतलब जो मेन है, और इनकी जो सेकंड ब्रांच है वो न्यू दिल्ली है, और होपफुली ये दुबई में भी ओपन करने वाले हैं फ्यूचर में। तो बाकी आप इनके टच में रह सकते हैं, इनकी वेबसाइट पे विजिट कर लीजिएगा, W W dot Contramentors dot com आप सर्च करेंगे गूगल पे, अपने आप वेबसाइट ओपन हो जाएगी, वहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। तो ये थी वैकेंसी hungary के लिए। जूम इंटरव्यू जल्दी होने वाला है, एजेंसी से कांटेक्ट कर सकते हैं, और वैकेंसीज लिमिटेड है, और hungary यूरोपियन कंट्री है, शेंगेन कंट्री है। शेंगेन जाने का जिनका भी सपना है, 45 से अंदर एज है और लाइसेंस वगैरह जिनके पास टू व्हीलर है, इंग्लिश ठीक ठाक बोल लेते हैं, फैक्ट्री हेल्पर में सोच रहे हैं कि मैं जाऊँ फैक्ट्री में इंडोर काम करूँ, रहना खाना मेडिकल ट्रांसपोर्टेशन सब कुछ कंपनी दे और मैं आराम से अस्सी हज़ार रुपये हर महीने कमाऊं, हर महीने सेव करूं, यानी कि आराम से नौ से दस लाख रुपए मिनिमम ईयरली आप सेविंग करने वाले हैं। ये पैकेज आप अपना समझ लें कि नौ से दस लाख का आपका ये पैकेज आपको hungary प्रोवाइड कर रहा है, मतलब hungary में आप जा सकते हैं। और एजेंसी कॉन्ट्रामेंटर्स मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि जो भी न्यू वीडियो डालता हूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना और अपनी फैमिली का प्लीज़ ख्याल रखें। Stay safe, bye bye, see you, take care, जय हिंद।